हेलो फ्रेंड्स, मैं महादेव तिवारी स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल CreativeDev पे। फ्रेंड, आज के वीडियो में हम देखेंगे कि XLOOKUP किस तरह से यूज किया जाता है excel में। तो फ्रेंड, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि मेरी हर एक वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देखेंगे कि XLOOKUP किस तरह से लगाते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हो एक टेबल है आपके स्क्रीन पे जिसमें नेम, स्टेट और सेल्स लिखे हुए हैं। अगर आपको यहाँ पे वो डेटा को लेकर आना है तो एक साथ अगर आप दोनों सेल्स को फिल करना चाहते हो, इस दोनों सेल को, तो ये फिल नहीं हो पाएगा। ठीक है, अगर आप वी लुकअप लगाते हो तो वी लुकअप से आपको पहले स्टेट लाना पड़ेगा फिर सेल लाना पड़ेगा। ठीक है, लेकिन XLOOKUP को यूज करके आप एक साथ दोनों डेटा को फिल कर सकते हो। तो आइए देखते हैं कि XLOOKUP किस तरह से लगाते हैं। तो XLOOKUP लगाने के लिए आपको इक्वल टू लिखना है और इक्वल टू लिखने के बाद आपको एक्स एल लिख कर टैब बटन को प्रेस कर देना है। उसके बाद ये पूछेगा लुकअप वैल्यू, तो ये लुकअप वैल्यू यहाँ पे जो भी नेम होगा जिसके बेस पे आप इस XLOOKUP लगाना चाहते हो उसको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको कॉमा लगाना है। कॉमा लगाने के बाद ये पूछेगा रिटर्न एरे, तो रिटर्न एरे यहाँ पे जिस टेबल से आप डेटा लेकर आना चाहते हो वहाँ पे जो भी बेस डेटा है उसको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे मेरे जो टेबल है उसमें जो नेम है ये मेरे लिए बेस डेटा है, तो मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपको क्या करना है, कॉमा लगाना है। कॉमा लगाने के बाद ये पूछेगा मैच मोड, तो मैच मोड मतलब अगर आपका बेस डेटा मैच हो रहा है तो इसमें से क्या लेकर आना चाहते हो आप। तो यहाँ पे जो है स्टेट और सेल्स लेकर मैं आना चाहता हूँ, तो इस पूरे डेटा को मैं सिलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद कॉमा लगा के ब्रैकेट क्लोज का साइन लगाऊंगा और एंटर कर दूंगा। जैसे ही मैंने ब्रैकेट क्लोज करके एंटर किया, आपके सामने देख रहे हो कि एक बार में दोनों सेल जो है वो फिल हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह से XLOOKUP का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.